दोस्तों, Target Study IQ के आज के करंट अफेयर्स के वीडियो में आप सभी का तहे दिल से मैं सौरभ गुप्ता स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो का pdf आप हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आपको और भी बहुत सारे pdf फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिए जाते हैं। दोस्तों, आज का सबसे पहला जो क्वेश्चन बना है कि हाल ही में किस देश के सेंट्रल बैंक ने HDFC bank में 1.01% हिस्सेदारी खरीद ली है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दुनिया को चूना लगाने वाला देश चाइना। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर दुनिया को परेशान करने वाला, पूरी दुनिया में इस समय कोरोना वायरस पहुंचाने वाला देश जो चाइना है, ये प्रोग्रेस के रास्ते पर चल पड़ा है। और आप जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की रिपोर्ट देखेंगे उसमें यही पाएंगे कि चाइना ऐसा इकलौता देश बनेगा जो कि इतने बड़े इस महामारी के दौर से भी निकल जाएगा। इकोनॉमी सबसे तेज़ी से चाइना की ही प्रोग्रेस करेगी। तो यहाँ पर देखो, चाइना ने भारत के ये इस HDFC bank में 1.01% हिस्सेदारी जो है ये खरीद ली है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। जैसा कि आप इसमें फोटो देख सकते हैं जिसमें लिखा है HDFC bank जो है चाइना ने HDFC bank में खरीदे 1.75 करोड़ शेयर, इतने शेयर्स उसने यहाँ पर खरीद लिए हैं। आगे चलते हैं। अब चूंकि यहाँ पर सेंट्रल बैंक की बात हुई है तो सबसे पहले चूंकि चाइना के सेंट्रल बैंक ने खरीदे हैं, इस वजह से चाइना की जो सेंट्रल बैंक है उसका नाम हमें पता होना चाहिए। तो चाइना का सेंट्रल बैंक का नाम है पीपल्स बैंक ऑफ चाइना। ठीक है, जिन लोगों को नहीं पता है वो लोग ये चीज़ समझ लें कि दुनिया में जितने भी देश होते हैं उस देश का एक सेंट्रल बैंक होता है जो उस देश के अंदर जितनी भी बैंक होती हैं उनको मॉनिटर करता है। जिस प्रकार से भारत का जो सेंट्रल बैंक है वो है इस, अ, reserve bank of India RBI। ठीक है, तो इसी प्रकार से कुछ महत्वपूर्ण देशों के सेंट्रल बैंकों के नाम हमें याद होने चाहिए। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया का जो सेंट्रल बैंक है उसका नाम है reserve bank of Australia. France का जो बैंक है उसका नाम है बैंक ऑफ फ्रांस। जापान का जो बैंक है उसका नाम है बैंक ऑफ जापान। भारत का सभी को पता है। स्विट्जरलैंड का है Swiss national bank, Swiss bank के नाम से इसको जानते हैं। यूके का है बैंक ऑफ इंग्लैंड। अमेरिका का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फेडरल रिजर्व, उसका नाम है। इसी प्रकार से चाइना का नाम आपको बता चुका हूँ। ऑस्ट्रिया का है यूरोपीय सेंट्रल बैंक। ठीक है, इतना आपको पता होना चाहिए। पिछले कई दिनों से आपने देखा होगा नीति आयोग के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं। इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि आपके एग्जाम में नीति आयोग के सीईओ कौन है ये पूछा जा सकता है। तो नीति आयोग के सीईओ के नाम है Amitabh Kant. Option number A सही हो जाएगा कि हाल ही में चर्चा में चल रहे आयोग नीति आयोग के सीईओ का नाम है अमिताभ कांत। जो तो इनका आप यहाँ पर देख सकते हैं अमिताभ कांत, इसका राइट आंसर हो जाएगा।
इसमें कभी-कभी आपसे नीति जो टर्म है इसका फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है। पहले इसी आयोग को प्लानिंग कमीशन के नाम से जाना जाता था, लेकिन जब बीजेपी की सरकार बनी थी तो उन्होंने प्लानिंग कमीशन का नाम चेंज करके नीति आयोग कर दिया था। नीति का फुल फॉर्म होता है national institute for transforming India, ये इसका फुल फॉर्म होता है, जिसके सीईओ का नाम है अमिताभ कांत। ठीक है, क्वेश्चन बनेगा, अगला क्वेश्चन बनेगा एक अवार्ड के ऊपर। क्वेश्चन क्या है कि हाल ही में सामाजिक नवाचार के लिए एडिसन अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा टाटा पावर को। देखो, जो लोग इंग्लिश में समझते हैं वो समझिए, सोशल इनोवेशन इसको बोलेंगे। सामाजिक नवाचार का मतलब होता है सोशल इनोवेशन, यानी कि इनोवेशन तो आप लोग समझते हैं किसी नई चीज़ की खोज करना इनोवेशन कहते हैं। सामाजिक इनोवेशन का मतलब हुआ कि ऐसा कोई इनोवेशन जो समाज के लिए अच्छा हो, उस जिसको समाज से जिससे समाज को फायदा मिला हो, इसके क्षेत्र में दिया जाने वाला ये जो एडिसन अवार्ड है ये वर्ष 2020 में टाटा पावर को प्रदान किया गया है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। यहाँ पर ये अवार्ड, सबसे पहले इसका एक फोटो देख लीजिए, देखो जिसमें लिखा है Edison award innovation and innovators, honouring innovations and innovators, यानी कि इनो, इनोवेशंस को दिया जाता है और इनोवेशन करने वाले संस्थानों को ये प्रदान किया जाता है। अब इसमें टाटा पावर को क्यों दिया गया है? क्योंकि टाटा पावर ने एनर्जी को सेव करने के लिए कम ऊर्जा का ऊर्जा कम बर्बाद की जाए, इस वजह से दो अभियान चलाए थे, इसी वजह से उनको ये पुरस्कार दिया गया है। कौन-कौन से? एक तो था क्लब एनर्जी, इस नाम से एक अभियान चलाया था। दूसरा था hashtag switch off to switch on. तो इस प्रकार के अभियानों से ऊर्जा में भारी मात्रा में बचत करी गई थी, जिसकी वजह से ही उनको टाटा पावर को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब हम लोग समझ लेते हैं कि ये जो एडिसन अवार्ड है ये है क्या। देखो, एडिसन अवार्ड जो है बहुत ही फेमस अवार्ड है। ये हमेशा से ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस को दिया गया है जो कि सामाजिक इनोवेशन का आ, कुछ अच्छा काम करती हैं, या फिर कुछ ऐसे प्रोडक्ट के डिज़ाइन को, डेवलपमेंट को, या फिर नवाचार को, ऐसे प्रोडक्ट को जिनके आ जाने से, बन जाने से समाज में कुछ अच्छा पॉजिटिविटी का काम होता है, ऐसे लोगों को प्रदान किया जाता है। चूँकि टाटा पावर इस समय न्यूज़ में चल रहा है, इस वजह से टाटा पावर के सीईओ का नाम है प्रवीर सिन्हा। साथ ही साथ में टाटा पावर का जो हेडक्वार्टर है ये मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है, ये भी आपको पता होना चाहिए। दोस्तों, मैं आपसे बार-बार बोल रहा हूँ, अगर आप लोग लॉकडाउन का सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाए तो पछताने के अलावा कुछ नहीं आपके पास में बचेगा। क्योंकि आप लोग अक्सर जब कोचिंग जाते हैं तो मन में लगता है कि सर शायद छुट्टी मिल जाए दो तीन दिनों की, तो हम कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ पाएँ। ये जो गोल्डन पीरियड आपका चल रहा है, अगर आपने ये जाने दिया तो समझिए लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा इसके लिए मलाल रहेगा। इस वजह से आप लोगों से कहता हूँ कि स्टैटिक जीके, रीजनिंग, मैथ सब कुछ ऐसे अच्छे से पढ़ते रहो। करंट अफेयर्स की पूरी जिम्मेदारी मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। अगर कोशिश करिए कि दिसंबर से लेकर मार्च तक का जितना भी pdf है उसको परचेज करके पढ़ना शुरू कर दीजिए। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ में अगर आप पहले से परचेज कर चुके हैं और आपको उसका मेल नहीं मिल पाया है तो आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। मेल आईडी है टारगेट बिना स्पेस दिए study I Q at the rate of Gmail dot com. इस मेल आईडी पर आप मुझे मेल करके अपना प्रोडक्ट मांग सकते हैं। अब देखो क्वेश्चन क्या है। कुछ दिनों पहले हमने पढ़ा था कि भारत ने अमेरिका को हाइड्रोक्सोक्लोरोक्विन दवाई की सप्लाई कर दी है, जिसका इस्तेमाल कोविड 19 का उपचार कर रहे लोगों के इस्तेमाल में किया जाता है। कुछ लोग पूछ रहे थे इसके बदले अमेरिका से भारत को क्या प्राप्त हुआ है, तो अमेरिका से भारत को क्या प्राप्त हुआ है उस पर बना है आज का क्वेश्चन कि हाल ही में किस देश ने भारत को हारपून एंटी शिप मिसाइल और टॉरपीडोस की बिक्री करने की मंजूरी प्रदान कर दी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अमेरिका। हाल ही में अमेरिका ने इस प्रकार की सहमति प्रदान कर दी है कि वो भारत को बेहतरीन क्वालिटी के हारपून एंटी शिप मिसाइल और टॉरपीडोस प्रोवाइड करवाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। भारत की सुरक्षा की दृष्टि से देखा जाए तो बहुत बड़ा डिसीजन है। इससे क्या होगा, भारत का जितना भी समुद्री, यहाँ पर इस फोटो को देख लीजिए, इसमें देखो लिखा है कि अमेरिका ने दवा के बदले मिसाइल भेजी। इस तरफ आपको अमेरिका के प्रेसिडेंट का फोटो, इस तरफ भारत के प्रधानमंत्री। 15.5 करोड़ डॉलर में इस पूरे प्रोजेक्ट को सैंक्शन किया गया है। इसमें मिसाइल टॉर्पीडो भी भारत को प्राप्त करवाई जाएगी। अब इसमें भारत को क्या फ़ायदा मिलेगा, भारत की जो समुद्री गलियारा है उसकी सुरक्षा यहाँ पर और मजबूत हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले तो दो मिसाइलों की बात करी गई है। पहला है Harpoon air launched anti ship missile. Anti ship का मतलब होता है किसी दूसरे शिप को बर्बाद कर सकता है, यानी कि इसमें क्या होगा, इसको भारतीय शिप पर इंस्टॉल कर दिया जाएगा और जैसे ही ये दूसरी तरफ से किसी बाहरी शिप को आते हुए देखेगा तो उस पर इस तरीके से मिसाइल दाग देगा तो उसको ख़त्म कर देगा। इसी प्रकार से जो टॉर्पीडो है जिसका पूरा नाम है M K fifty four light weight torpedo, ये इसका पूरा नाम है। तो ये जो टॉर्पीडोस हैं इसको भारत की पनडुब्बियों में इंस्टॉल किया जाएगा और अगर कोई दूसरी पनडुब्बी भारत पर हमला करती है तो भारत की तरफ से हमारी पनडुब्बी इस हथियार को चलाकर रक्षा कर सकती है। तो ये अमेरिका ने इसकी मंजूरी प्रदान कर दी है। इस पर एक अलग से वीडियो भी मैं बना दूंगा। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कोविड 19 के वैज्ञानिक तथ्यों पर आधारित एक वेब-, वेबसाइट जिसका नाम है कोविड विज्ञान वेबसाइट का हिस्सा नहीं है। तो हाल ही में देखो ये जो वेबसाइट लॉन्च करी गई है इसमें आईआईटी मद्रास जो है ये इसका हिस्सा नहीं है। इसका मतलब है कि इन तीन ऑर्गेनाइजेशंस ने मिलकर एक वेबसाइट लॉन्च करी है जिसका नाम है कोविड विज्ञान। इस कोविड विज्ञान वेबसाइट पर क्या होगा, इस पर आपको जितने भी एक्चुअल फैक्ट्स हैं विदाउट फेक न्यूज़ के, साइंटिफिक तरीके से कोविड 19 के क्षेत्र में जितनी भी रिसर्च चल रही है उसको यहाँ पर पब्लिश किया जाएगा, सो that सही और ऑथेंटिक न्यूज़ लोगों तक पहुँचाई जा सके। ठीक है, तो एक प्रश्न आपसे ये भी इसमें पूछा जा सकता है कि बताओ इस वेबसाइट को किसके किसके द्वारा लॉन्च किया जा रहा है। तो इस वेबसाइट को Tata Institute of Fundamental Research TIFR, Tata Memorial Centre TMC, Bharatiya Vigyan Sansthan IISc, इन तीनों के द्वारा मिलकर तैयार किया गया है। ठीक है, यहाँ पर आप इसका फोटो भी देख सकते हैं, कोविड ज्ञान, जिसमें कि आप साफ-साफ देख सकते हैं TIFR, IISc का लोगो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आई आईआईटी मद्रास का इसमें कोई भी योगदान नहीं है। इनके फुल फॉर्म भी याद रख सकते हो। टीएमसी मतलब टाटा मेमोरियल सेंटर, TIFR मतलब Tata Institute of Fundamental Research और IISc के बारे में आप लोग जानते हो। यहाँ पर आगे चलते हैं, बाकी सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। एक चीज़ यहाँ पर समझ देंगे, इसमें मल्टी लैंग्वेज में आप इसके बारे में समझ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखो इस लॉकडाउन के समय पे BSNL जो कंपनी है इसके जितने भी वेंडर्स हैं वो BSNL को डिजिटल तरीके से पेमेंट कर पाएँ, इस वजह से हाल ही में BSNL ने किसकी साझेदारी से अपना एक UPI based digital payment platform जिसका नाम है भारत इंस्टा पे विकसित किया है। तो BSNL ने अपना ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म तैयार किया है ये SBI bank की मदद से किया है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। एक प्रश्न में आपसे इसका नाम भी पूछ सकता है, तो BSNL ने जिस, जिस UPI बेस्ड डिजिटल गेटवे को तैयार किया है उसका नाम रखा है Bharat Insta Pay. Option number C सही हो जाएगा। SBI की मदद से भारत इंस्टा पे उसने विकसित कराया है। इस फोटो में आप देख सकते हैं कि BSNL और SBI के बीच में एक साझेदारी हुई है, तभी दोनों का नाम भी एक जगह आप देख सकते हैं। BSNL के बारे में समझते हैं। BSNL का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। इसके एमडी और चेयरमैन का नाम इस समय इंपॉर्टेंट है, प्रवीण कुमार पुरवार, ये इसके एमडी और चेयरमैन हो जाएंगे। SBI के बारे में कई बार आपको बता चुका हूं, इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं रजनीश कुमार। ठीक है, अच्छा एक चीज़ आप लोग बताइए, इस समय आरबीआई के गवर्नर का क्या नाम है और आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है, देखते हैं कौन बता पाता है। अगला क्वेश्चन है, 14 अप्रैल 2020 को कौन सा विश्व चगास दिवस, चगास रोग दिवस मनाया गया है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, वैसे मैं दिवस वाले क्वेश्चन ज़्यादा करवाता नहीं हूँ अब।
क्योंकि बहुत ज़्यादा उसमें रटना पड़ता है। देखो यहाँ पर एक चीज़ समझना, जब भी कोई दिवस पहली बार मनाया जाएगा तो डेफिनेटली वो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। चूंकि ये जो विश्व चागास दिवस है ये पहली बार मनाया गया है, इस वजह से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो याद रखना कि विश्व चागास दिवस किस दिन मनाया गया, 14 अप्रैल 2020 को पहली बार सेलिब्रेट किया गया है। इसमें होता क्या है, इसमें होता ये है कि इस एक कीड़ा होता है, उसका नाम अभी भी बताऊंगा। एक प्रकार का एक कीड़ा होता है, उसके काटने से एक बीमारी होती है, उसी को चागास रोग के नाम से जाना जाता है। तो ये जो चागास रोग है उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अवेयरनेस पहुंचाना और उसके उपचार के बारे में लोगों को एजुकेट करना, इसी वजह से इस दिन को मनाया जाता है। अब इस कीड़े का नाम समझ लेते हैं, देखने में ही इतना डरावना लग रहा है। इस कीड़े का नाम है चागास रोग जो होता है ट्राइटोमिन। ऑप्शन देखकर ट्राइटोमिन, अगर आपसे नाम पूछा जाए तो ट्राइटोमिन नाम का एक कीड़ा है जिसके काटने से ये बीमारी हो जाती है। लेकिन सर एक सवाल आता है कि सर इसका नाम बड़ा अजीब सा लग रहा है, चागास क्या होता है? चागास क्या होता है? एक डॉक्टर थे जिन्होंने सबसे पहले इसके बारे में पता लगाया था, उनके नाम पर ही इसका, जिन्होंने इसका उपचार किया था उनके नाम पर ही इसका नाम चागास रख दिया गया। उन डॉक्टर का पूरा नाम था doctor Carlos Ribeiro Justiniano Chagas. तो चागास उनके नाम में था, इस वजह से इस बीमारी का नाम चागास रख दिया गया है। चूंकि ये जो कीड़ा है ये किसी भी व्यक्ति के चेहरे पर प्रहार करता है, चेहरे पर काटता है, जिससे क्या होता है, चेहरे पर एक तरीके से वह कह सकते हो कि एक इन्फेक्शन सा हो जाता है और चेहरे में स्वेलिंग आ जाती है, आपकी आंखें छोटी-छोटी हो जाती हैं। चूँकि ये चेहरे पर काटता है इस वजह से इसको किसिंग बग के नाम से भी जाना जाता है। इसके बारे में और भी डिटेल्स है जो कि pdf में दे रखी है, आप लोग चाहें तो pdf को Telegram से डाउनलोड करके इसको अच्छे से पढ़ सकते हो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि वीडियोस में बताई नहीं जा सकती। जैसे कि अमेरिका में इसको किस नाम से जाना जाता है, ये सारे पॉइंट्स जो हैं ये pdf में ही कवर हो पाएंगे। चलिए क्वेश्चन है कि अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने किस संस्था की फंडिंग पर अभी रोक लगा दी है? तो राइट आंसर हो जाएगा W H O, option number D सही हो जाएगा। हाल ही में अमेरिका ने डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग पर रोक लगा दी है। उसका कारण आप सभी को पता है कि जब ये चाइना में, चाइना के वुहान शहर में कोरोना वायरस की बीमारी फैली थी तो डब्ल्यू एच ओ को सब कुछ पता था, लेकिन डब्ल्यू एच ओ चूँकि चाइना के कहने पर काम करता है, उसने इतनी, अ, कह सकते हो चाइना के, के पक्ष में बात करी कि उसने पूरी दुनिया को ये पता नहीं चलने दिया कि ये जो कोविड नाइन्टीन है ये कितना ज़्यादा सीरियस है। इस वजह से पूरी दुनिया को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अपना वो रोल, अ, अदा नहीं किया जो उसको करना चाहिए था। इस वजह से इस चीज़ से नाराज होकर अमेरिका के प्रेसिडेंट ने चाइना पर, अ, डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग पर अभी रोक लगा दी है। <clears throat> चलते हैं अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन बनेगा कि भारतीय रेल परिवहन दिवस, इंडियन रेलवे ट्रांसपोर्ट डे किस दिन मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 16 अप्रैल को Indian railway transport day celebrate किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर फोटो देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं पहली रेल जो कि 16 अप्रैल को ही चलाई गई थी लगभग चार बजे के आसपास में। ये उसी ट्रेन का फोटो है। इसी वजह से 16 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष इस दिन को मनाया जाता है। आपको बता दूं अठारह सौ तिरानवे में, अठारह सौ तिरपन ईस्वी सन में एक पैसेंजर ट्रेन चलाई गई थी महाराष्ट्र के मुंबई से थाने के बीच में 34 किलोमीटर में। उसी के लिए इस दिन को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तेरहवां इंटरनेशनल अरब फिक्शन अवार्ड 2020 किसे प्रदान किया गया है? तो ये अवार्ड दिया गया है अब्दे लवहाब आइसा ऊ, इनको प्रदान किया गया है। नाम इनका थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इनको ही प्रदान किया गया है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर जिस व्यक्ति को दिया गया है इनका फोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं। किसी तरीके से दिमाग में इसको बिठा लीजिए, नाम थोड़ा सा डिफिकल्ट है। ये एक प्रकार, ये एक अल्जीरियाई लेखक हैं, इस वजह से इनका नाम थोड़ा डिफरेंट लग रहा होगा। अल्जीरिया के लेखक हैं। इनका एक नॉवेल था जिसका नाम है द स्पार्टन कोर्ट, उसके लिए ही इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं हर एक प्रश्न में आपको फोटो मिलेगा, इसमें आप देख सकते हैं इनका फोटो भी लगा हुआ है और सब कुछ लिखा है कि हाल ही में ये जो तेरहवां international prize for Arabic fiction है ये किसको दिया गया है? स्पार्टन कोर्ट के लिए एब्डिलुहाब को प्रदान किया गया है। नाम इनका थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इस वजह से आप इसको याद रख लीजिएगा। दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को थोड़ा सा और खुशी दे देता हूँ। कुछ स्टैटिक जीके है जो कि इसमें इंक्लूड कर दिया है और ये स्टैटिक जीके कुछ इस प्रकार से है कि ये करंट का स्टैटिक जीके है। करंट में जो चीज़ें चल रही हैं उसी से जुड़ी हुई स्टैटिक जीके के कुछ सिंगल लाइन फैक्ट्स हैं जो आपको बता रहा हूँ, क्योंकि एग्जाम में सबसे ज़्यादा करंट में अगर कोई स्टैटिक जीके का टॉपिक चल रहा है तो वो ज़्यादा पूछा जाता है। जैसे जो एक ऑर्गेनाइजेशन है सार्क, इस समय बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा है। तो सार्क में कौन-कौन से देश आते हैं? अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, ये सभी सार्क देशों में आते हैं और इसका फुल फॉर्म है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ। सार्क की स्थापना करी गई थी 8 दिसंबर उन्नीस में, ठीक है, याद रखना एग्जाम में बिल्कुल यही लिखा हुआ आपको मिल जाता है। 8 दिसंबर उन्नीस को इसकी स्थापना करी गई थी। एक प्रश्न पूछता है कि सार्क का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, तो काठमांडू नेपाल में इसका मुख्यालय स्थित है। दोस्तों ये ऐसे फैक्ट्स आपको बता रहा हूँ, विश्वास माने एग्जाम में डिक्टो आपको ऐसा मिलेगा। एक ऑर्गेनाइजेशन है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी, इसकी स्थापना हुई थी 1875 में और इसका हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में।
दोस्तों, इसी प्रकार से एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको एनडीआरएफ के नाम से आपने सुना होगा, राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल। ठीक है, इसको इधर कर लेते हैं थोड़ा सा। ठीक है, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है एनडीआरएफ, इसकी स्थापना हुई थी 2006 में। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है। अब देखो, अभी अप्रैल का महीना चल रहा है, इस वजह से अभी पिछले कुछ दिनों पहले यानी कि 13 अप्रैल को ही जलियांवाला बाग नरसंहार का जो जयंती मनाई गई थी। तो ये जो जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था ये 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। ठीक है, साथ ही साथ में एक ऑर्गेनाइजेशन अभी न्यूज़ में चल रहा था बीआरओ, जिसको बोलते हैं सीमा सड़क संगठन। इसकी स्थापना 7 मई 1960 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। स्वतंत्र भारत के पहले कानून और न्याय मंत्री कौन थे? तो भीमराव अंबेडकर। ठीक है, स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? वो थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। ठीक है, तो ये दो चीज़ें आप लोग याद रखिएगा, ये जो दो पॉइंट्स यहाँ पर लास्ट में बताए हैं। दोस्तों, जितनी शिद्दत से इस वीडियो की क्वालिटी मेंटेन करी गई है उतनी शिद्दत से ही आप लोग इस वीडियो को प्यार दीजिए, इसको लाइक और शेयर करिए। अगला देखो, आ, हम लोग सेशन शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर्स का रिवीजन। सबसे पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश के सेंट्रल बैंक ने एचडीएफसी बैंक में 1.01% की हिस्सेदारी खरीदी है? तो चाइना देश का बैंक है जिसने ऐसा किया है। नीति आयोग के सीईओ का नाम है अमिताभ कांत। उसके बाद में है कि सामाजिक नवाचार के लिए एडिसन अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो वर्ष 2020 के लिए टाटा पावर को प्रदान किया गया है। हाल ही में किस देश ने भारत को हारपून एंटी शिप मिसाइल और टॉर्पीडोस प्रदान करने की घोषणा करी है? अमेरिका इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में है कोविड नाइन्टीन के वैज्ञानिक तथ्यों पर आधारित एक वेबसाइट जिसका नाम है कोविड ज्ञान। इसमें से किसने इसको बनाया है? तो इसको तीन लोगों ने मिलकर बनाया है, Tata Institute of Fundamental Research, TMC और आईआईएससी। इन तीनों के अलावा जो ऑप्शन होगा वो गलत हो जाएगा। BSNL ने हाल ही में किस नाम से यूपीआई की शुरुआत करी है? तो भारत इंस्टा पे शुरू किया है एसबीआई के साथ में मिलकर। उसके बाद में क्वेश्चन बनता है कि 14 अप्रैल 2020 को कौन सा विश्व चागास दिवस रोग मनाया गया है? तो ये पहला चागास दिवस रोग मनाया गया है। अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने किस संगठन की फंडिंग पर रोक लगा दी है? तो राइट आंसर हो जाएगा डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग पर रोक लगा दी गई है। उसके बाद में है इंडियन रेलवे ट्रांसपोर्ट डे किस दिन मनाया जाता है? तो 16 अप्रैल को मनाया जाता है।
उसके बाद में है कि तेरहवां international Arab fiction film award किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है अब्देलवहाब आइसा उई। तो आ, कुछ भी याद रख सकते हैं, या तो पीछे साइड वाला नाम या फिर आगे साइड वाला नाम। ठीक है, शुरू करते हैं। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है कि भारतीय सेना के किस अभियान के सम्मान में 13 अप्रैल 2020 को छत्तीसवां सियाचिन दिवस मनाया गया है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना ना भूलें। Thank you for watching this video. इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।